नमस्कार मैं हुनीलू तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दे लेबनन में इसराइल को ग्राउंड ओपरेशन में बड़ा छटका लगा है जी हाँ इसरेल को काफी पीछे घिसकना पड़ा है अपनी पोजिशन से क्योंकि इसरेल लगाता लेबनन में आके बड़ता चला जा रहा था लेकिन इस बीच खबर आई है कि लेबनन में हिजबुल्ला की तरफ से कुछ हमले हुए है जिसके बाद इसरेली सेना को पीछे की तरफ जान और आगे आने वाले दिनों में इसकी स्ट्रेजी भी बहुत बड़ी दिखाई दे रही है लेकिन तूसरी तरफ ग्राउंड ओपरेशन में इस्रेल को बड़ा जटका लगा है किस तरह से बताई है देखिए यह यारून इलाका है लेबनन का और जो कि जैसा बताया जा रहा है कि इस इस इलाके में आमने सामने की जंग हो रही है और देखिए लड़ाके जो है वो लगातार आईडियेफ और इसराईली सेना जो की लेबनन में अंदर आई है उसको निशाना बना रहे हैं और बताया जा रहा है कि तीन टैंक्स जो है वो एंटी टैंक मिजाइल जो है उस पर दागे गए और तीन टैंक्स इसराईल के तबाह हो गए देखिए पहले भी हिजबुल्ला की तरफ से वार्निंग दी गई थी कहा गया था कि अगर इसराईल के टैंक्स अगर अंदर घुसते है तो हम उन्हें पीछे धकेले पर मजबूर कर देंगे और देखिए वहसी अभी जो 24 गंटे में ये तीन मतलब जो खबरे आएं कि तीन जो है टैंक्स तबाह हो गए और शे इसराईली सैनेकों की जो है वो मौत हो गई है देखिए ये ग्राउंड ऑपरेशन जो है ये इस है इक एक अलग बात है आप मिजाइल साटे कर सकते हैं एर इस ट्राइक कर सकते हैं वह आसान होते हैं आपने टारिगेट विक्स किये और आपने छोड़ दी आरे स्ट्राइक कर दी लेकिन जबत अप ग्राॉंड ओपरेशन करते है तो ये बड़ी चुनलते बन जाता है forces के लिए वहाँ पर operation करना देखिए यह जो पूरा लिबनन का इलाका है जिस दक्षणी लिबनन में सीमा से जुड़े इलाकों में जो यह operation हो रहा है यह हिजबुल्ला का इलाका है यहाँ पर जो हिजबुल्ला के लड़ाके है वहाँ पर इस पूरे इलाके से अच्छी तरह जानते हैं यह इलाका इसराइली सेना के लिए नया है तो पहली बात तो यह है कि इसराइली सेना जो है वो तेजी से आगे नहीं बढ़ सकती क्योंकि आपको पीछे बैकप चाहिए होता है उसके बाद आप आगे बढ़ते हैं तो यह ground operation जो है इसरेल के लिए एक बड़ी चुनौती होगा और यह उतना आसान नहीं होगा देखिए आपने भले स्ट्राइक होई और बड़े लीडर्स आपने मार दिये या आपने बेरूत में या दक्षनी लिबनान में एर स्ट्राइक में बड़ी तबाई की है इससे बड़ा सेट बैक हुआ जो कि इसरेल कहरा था कि हमने बहुत हद तक उसे डामेज किया है एस्ट्राइक के जरीए और इसी लिए वो अंदर खुसने में काम्याब रहा कि अब तो ग्राउंड पर हिजबुला को खत्म किया जाएगा लेकिन जैसा कि आप बता रहे हैं कि वहाँ पर इस्थिती अनुक अब जिए जो इरान ने जो बैलिस्टिक मिजाइल से फटेवण मिजाइल से जो हमले हुए इसराइल के उपर इसने जो है एक प्रकार से आप देखें तो हिजबुला का जो है वो मनोबल फिर से बढ़ा दिया है देखिए लगातार जो इस्रेल की तरफ से अटैक्स हुए ह हिजबुल्ला के खिलाफ उसमें नसरल्ला की मौत हो जाती है बड़े टॉप कमांडर्स की मौत होती है इसके बाद से एक हिजबुल्ला ऐसा लग रहा था कि एक बैक फुट पर आ गया है लेकिन ये इरान की जो एर स्ट्राइक हुई जो मिजाइल अटैक हुए बैलिस्टिक म वहाँ पे हिजबुल्ला की तरफ से 210 रॉकेट्स कल रात को फायर किये गए उसमें से 90 परसेंट से जादा रॉकेट्स जो आइरन डॉम सिस्टम है उसने उसको तभा कर दिया लेकिन कुछ रॉकेट्स ऐसी खबर हैं कि गिरे भी है तो देखिए एक प्रकार से आप इसरेल ने कर रखी है हिजबुला के खिलाफ लेबनन में उसके बाद भी हिजबुला के तरफ से रॉकेट्स फायर हुए उसके बाद खबरे आई कि इसराइल ने बड़ी एर स्ट्राइक की है बेरूत में और कई हिजबुला के ठिकानों पर और लगातार जो है वो बंबार ही हुई है और कई इलाके पूरी तरह से तबाह हुए है तो इसराइल की तरफ से भी जो है पलटवार जबर्दस्त हुआ है और लिबनन में कई ठिकानों पर हमले हुए है देखे एक सवाल यहां पर और आप उसका जवाब दीजेगा मैं चुकि इरान ने एक बड़ा हमला क ही च्पार्ट है हिज्बॉल्ला को जंदा किया ह्पूरी तंक्रम के सार इस्रे इसरेल पर हमला कर रहा है हलाकि इस्रेल भी हमला कर रहा है उसके बार में भी जानकरी हमारे दर्श्चक को दीजेगा लेगिन एरान भी कहता कि हम क्या करे हमारे पास कोई option नहीं बचा इस्रेइल ने कोई option नहीं छोड़ा और यहीं वज़ा थी कि हम ने इतना वड़ा हमला किया अगर आगे भी इसे तरह से हमला करता रहेगा तो हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचाए यह आप इरान के दाश्पती पिजिशक और इसलिए इरान की तरफ से यह हमला किया गया, हम आगे युद्ध नहीं चाहते, यह पेजिशक्यान की तरफ से बयाना है, लेकिन देखिए आपको यह भी समझना होगा कि अब इसराइल की तरफ से नेतन याहू इस बात पर अड़ गए है, कि इसराइल इस हमले का बदला ज बताया जाता है कि इस बैठक में जो है, वो पूरा प्लान तयार हो गया कि कैसे इरान पर हमला करना है, बताया जा रहा है कि इरान की जो ऑईल रिफाइनरी हैं, यह इसरेल के निशाने पर हैं, करीब 10 बड़ी ऑईल रिफाइनरी हैं, 10 बड़े ऑईल डिपोज हैं, उसमें से साथ पे जो है इस्राइल कभी भी सीधा हमला कर सकता है अपनी मिजाईल से इसके अलावा जो इरान के सेन ठकाने हैं ये इसराइल के निशाने पर हैं जो missile launching sites हैं इस पे इसराइल हमला कर सकता है नेवल बैस ओर युद पोट जो है उस पे अटैंक हो सकता है और इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि मुसाद की तरफ से एक बड़ी टार्गेट किलिंग इरान में शुरू हो सकती है मुसाद जो है आप देखिए युद्ध के रिपलाई करने के कई तरीके हो सकते हैं इसरल्ला को जिस तरह से खतम किया गया हनिया पे जिस तरह से हमला हुआ इसी तरह की टार्गेट किलिंग जो है मुसाद की तरफ से भी शुरू हो सकती है और साथ ही एक बड़े लिवल पे स्ट्राइक भी हो सकती है लेकिन इसके सब के बीच में जो सबसे चिंता की बात है इस बैठक में जो बाइडन की तरफ से यह कहा गया कि हम नहीं चाहते कि इरान के न्यूक्लियर साइट्स पर को निशाना बनाया जाए यह बात जो बाइडन की तरफ से कही गई बार बार आ रही थी कि अगर इसरेल को टार्गेट करता है तो वो इरान का न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट है जो उसके निशाने पर है और काफी दिनों से यह सुनने में आ रहा है कि हो सकता है टार्गेट करे तो क्या इसकी इन ही आशंकाओं के बाद बाइडन का यह बिल्कुल ठीक के रहे हैं अगर यह किसी भी नूक्लियर प्रोजेक्ट साइट पर अगर हमला हो जाता है उसके बाद जो रिडियेशन होगा उस वो किसी के काबू में नहीं होगा उसके बाद तो यह मान लीजए आप कि यह बहुत बड़ा हाथसा हो जाएगा चेर्नोबिल से बड़ा हाथसा हो सकता है तो इसलिए जो बाद कह रहे हैं कि हम नहीं चाहते कि किसी तरह से जो है वो नुक्लियर साइट जो है उसको निशाना बनाया जाए देखिए बादन का यह कहना अपने आप में यह बता रहा है कि अब इस पूरे इलाके में कुछ भी हो सकता है औ लेकिन व्लादिमिर पुतिन ने नेतन यहु का फोन लाइन पर ही नहीं आए उन्होंने उस फोन कॉल का जवाब ही नहीं दिया जाए बिल्कुल अभी देखिए आप हमने पिछले वीडियो में बताया था कि इरान ने जो है जो हमला किया इसरेल पे उस हमले के पहले उसने इसको फोन करके पूरी जानकारी दे दे थी कि हम जो है मिजाइल अटैक करने जा रहे हैं ऐसा बोला जाता है जो एक्सपर्स बता रहे है सोशल मीडिया में चर्चा है कि रूस से हरी जंडी मिलने के बाद ही इरान ने यह अटैक किया उसके बाद कल ख़बर आती है कि नेतन इसराइल की नहीं है हम बार बार इस बात को कह रहे है कि यह अमेरिका वर्सिस रूस की लडाई है इसमें चीन भी खड़ा हुआ है नौर्थ कोरिया भी जो है रूस और इरान के साथ ख़ड़ा दिखाई देगा शायद यही वज़ा है कि देखिए रूस और इसरेल के बीच इसरेल के साथ मिलके एक बड़ा हमला कर सकता है इरान के उपर लेकिन इसका परिणाम क्या होगा क्या यह एक वर्ल्ड वार की शुरुआत की दिशा में पहला कदम होगा या कोई बड़ा खाड़ी युद्ध छड़ जाएगा इसका जवाब आने वाले दिनों में मिलेगा और शायद यही वज़ा है कि हर देश इस पूरे मौमले में जो इन्वाल्व है वो बड़ा फूक फूक के हर कैलकुलीशन के साथ अगला कदम उठाना जाएगा तो फिर विश्वय युद्ध तो इसे कहा जा सकता है क्योंकि अगर अमेरिका, रूस, चाइना इसमें कूदा वेंग तो बहुत स्थिती खराब होगी लेकिन इसराइल का आपने प्लान बताया कि किस तरह से उसने प्लान बनाया है एरान में किन-किन जगों को खात्म करना है लेकिन दूसरी तरह खबर यह यह भी आ रही है कि इरान ने भी अपने तरफ से प्लान बनाया है क्योंकि दे ये जा रहा है कि इरान की तरफ से भी नितन्याहू हो या उनके रक्षा मंत्री हो ये सब निशाने पर है बड़े-बड़े मुसाथ के हैकोटर है या फिर उनके एर बेसेज है या इरान में भी पूरी तयारी कर ली है कि अगर नुकसान हमारा हुआ उससे जदा ही करेंगे हम इस बात बिल्कुल साफ कर दी गई है कि अगर किसी भी तरह का प्लटवार इसरेईल की तरफ से होता है तो फिर उसके लिए इसरेईल को अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए और दूसरी चीज एरान की तरफ से ये भी कहा गया है कि अमेरिका को इस पूरे मामल करेंगे जगा भी हम तैय करेंगे तो ये बात तो तैय है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर हो सकता है कि आज की रात बारी पारी पड़ जाया हो सकता 48 गंटे हो सकता भागतänder लेकिन इसरेईल की तरफ से पलटवार होगा ये बात तो एकदम तैय है और इरान भी इसके ल क्मिटिलिस्ट बैठा हुआ है एरान हमला करेगा की नहीं करेगा इसरेल का हमला कितना बड़ा होगा अमेरिका किसमें क्या भूमिका होगी रूस इसको लेकर क्या सोचता है इन सब को लेकर लगातार हमारे चर्चा हम करते रहेंगे यह तमाम जानकारी हम आप तक पहुंचात रहेंगे हमारे साथ बन रहें